नमस्कार, भक्ति बोद्ध न्यूज चैनल में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपको रावण की मृत्यु से जुड़ी बहुत ही इंटरेस्टिंग और रोचक कथा के बारे में बताने वाले हैं। इससे पहले वीडियो के नीचे लाल कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर बगल में बेल आइकन जरूर दबाइएगा, जिससे आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल फ्री मिलती रहेगी। ये तो सभी लोग जानते हैं कि रावण की मृत्यु भगवान राम के हाथों से हुई थी, लेकिन इसके पीछे का असली कारण बहुत ही कम लोग जानते हैं, जिसके बारे में हम आपको इस वीडियो के माध्यम से बताएंगे। भगवान शिव की तपस्या कर वरदान पाकर रावण इतना घमंडी हो गया था कि वह किसी को कुछ भी नहीं समझता था। वह मदमस्त होकर पृथ्वी पर डोला करता था और वह एक समय हिमालय के वनों में चला गया। वहाँ पर एक बहुत ही सुंदर कन्या तपस्या कर रही थी, तो उसके पाने की इच्छा रावण के मन में हुई और उसका परिचय जानना चाहा। तो उस कन्या ने कहा, हे राक्षस राज, मेरा नाम वेदवती है, मेरे पिता का नाम राजा कुश ध्वज था। जब मैं वयस्क हो गई थी तो मुझे पाने के लिए राजा, यक्ष, नाग सभी व्यथित थे और सभी मुझसे विवाह करना चाहते थे, और लेकिन मेरे पिता की यही इच्छा थी कि मेरा विवाह भगवान विष्णु से हो। तब एक समय मेरे पिता सोए हुए थे, तो उसी अवस्था में शंभुक नामक राक्षस ने मेरे पिता की हत्या कर दी। उसकी दुखी होकर मेरी माता ने भी प्राण त्याग दिए। उन्हीं की इच्छा पूरी करने के लिए मैं यहाँ पर भगवान विष्णु की तपस्या कर रही हूँ। तब मैं अपने योग बल से तुम्हारे विचारों को भांप गई हूँ कि तुम्हारे विचार बहुत ही गलत हैं और तुम यहाँ से चले जाओ। तो रावण को बहुत गुस्सा आया और उन्होंने वेदवती के केश पकड़कर अपनी ओर खींचना चाहा। तब वह अग्नि में समाहित होने से पहले रावण को श्राप दिया कि हे रावण, तुम्हारी मृत्यु का कारण मैं ही बनूंगी। ये सभी लोग जानते हैं कि आगे चलकर वही सीता राजा जनक के खेतों में हल जोतते समय उन्हें मिली और उन्होंने उनके स्वयंवर में भगवान राम से उनका विवाह हुआ और रावण के द्वारा उनका हरण हुआ और फिर भगवान राम ने रावण की हत्या की। आपको वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट कर जरूर बताएं। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।